मेरा नाम है मॉनिका और एलजी ने अपनी डव्यू सिरीज के फोन्स के अनौंस्मेंट के साथ एक धमाकिदार एंट्री माली है बजट स्मार्ट फोन्स की लिस्ट में एलजी के फ्लेक्शिप फोन्स और महेंगे फोन्स तो हमें काफी टाइम से दिख रहे थे लेकिन अब 10,000 और 15,000 की प्राइस पॉइंट में भी आपको एलजी के स्मार्ट फोन्स देखने को मिलेंगे तीन फोन का यहाँ पर अनॉंसमेंट किया गया है जिसमें LG W30 Pro Mobile सबसे जादा बैटर स्पेसिफिकेशन की साथ आने वाला है अगर बात है इस फोन की स्पेसिफिकेशन की तो प्रसेसर इसमें आपको Snapdragon 632 का मिलने वाला है साथ ही इसमें आपको triple camera भी देखने को मिलेगा और कुछ स्पेसिफिकेशन तो यहाँ पर रिवील नहीं किये है साथ ही साथ प्राइस पॉइंट भी नहीं बताया है और फोन कब लाँच होने वाला है इस डेट के लिए भी हमें वेट करना पड़ेगा लेकिन snapdragon का 632 का chipset है तो मेरे हिसाब से under 15,000 ही ये फोन आना चाहिए 15,000 से उपर का इसका price point बिलकुल भी नहीं रहना चाहिए अब बात करतें lgw series के दूसरे smart phones के बारे में lgw 10 को यहाँ पर announce भी कर दिया गया है launch भी कर दिया गया है सेल स्टार्ट होने वाली है तीन जुलाई से Amazon पर और यह फोन आपको 8,999 रुपे के price point पर देखने को मिलेगा और अब अगर बात है next smartphone की जो की है lgw 30 smartphone इस फोन ने तो सब का अटेंशन अपनी तरफ ग्रैब कर लिया है फोन को launch किया गया है 9,999 रुपे के price point पर यह भी आपको 3 जुलाई से Amazon की सेल पर अवेलेबल देखने को मिलेगा अब जैसे lgw 30 को launch किया गया ओ हो हो इसके specification इसके अच्छाई वगेरा इसके unboxing reviews सब कुछ आपको देखने को मिल गया होगा लेकिन ये बात आपको भी पता है कि किसी भी एक phone में आपको सिर्फ अच्छाई देखने को नहीं मिल सकती है अफकोर्स lgw 30 एक कमाल के specification वाला phone है lg की तरफ से आया है और price point इतना कम है लेकिन फिर भी इस phone में अच्छाई के साथ साथ आपको कुछ बुराई भी देखने को मिल ही रही है अगर आप 10,000 रुपे यहां पे खल्च कर रहे हैं तो मेरे इसाब से आपको phone के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए कि क्या आपको phone में देखने को अच्छे चीज़े मिल रही है और क्या आपको देखने को नहीं मिल रही है तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं lgw30 smart phones के बारे में reasons to buy lgw30 और reasons to not to buy lgw30 mobile phones के बारे में आज होब कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और अगर पसंद आएगा और अभी भी पसंद आ रहा है तो वीडियो को like करना बिल्कुल भी ना भूलें अगर नए है तो चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से लाल बटन पे click करके subscribe कर लिजे साथ ही में जो घंटी का आइकन है उसे दबाने बिल्कुल भी ना भूले रेगुलर नोटिफिकेशन के लिए एंड कीप वाचिंग दे वीडियो इस अबर्ट विगिन चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले हैं पे रीजन्स तो बाई LG W30 स्मार्ट फोन के बारे में और फर्स्ट पॉइंट इसमें आता है LG की ब्राइंड वेल्यू अगर आप ऐसे कंजूमर हैं जिनको ब्राइंड के फोन लेना ही यहाँ पे पसंद हैं जो कि सैमसंग LG जैसी ब्राइंड को ही प्रिफर करते हैं तो उनके लिए काफी कमाल का फोन हो सकता है क्योंकि LG की ब्राइंड वेल्यू के साथ अंडर 10,000 आपको कोई स्मार्ट फोन देखने को मिल रहा है नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलें तो वो है इस फोन का सबसे हाइलाइट फीचर और वो है ट्रिपल रेर कैमेरा का सेट अप इस फोन में आपको अंडर 10,000 ट्रिपल कैमेरा सेट अप देखने को मिल रहा है जो कि mostly other brands यहां पर प्रोवाइड नहीं करती है प्राइमरी सेंसर आपको 12 मेगापिक्सल के लिए देखने को मिल रहा है अगर कोई wide angle camera lens वाला फोन चाहिए 13 मेगापिक्सल का तो फिर शायद LG W30 आपके लिए चॉइस हो सकती है साथ ही साथ इसमें 2 मेगापिक्सल का depth sensor भी आपको देखने को मिल रहा है थर्ड पॉइंट की बात करें तो वो है इसका selfie camera 16 Megapixel का एक कमाल का selfie camera आपको इस phone में देखने को मिल रहा है camera के मामले में phone काफी अच्छा है बहुत ही अच्छी photography आप इस camera से यहां पे कर पाएंगे परते हमारे fourth point की तरफ और वो है phone card display LG W30 में आपको 6.26 inch का IPS LCD पैनल देखने को मिल रहा है 19.5 is to 9 के aspect ratio के साथ साथ ही इसमें आपको 86% के आसपास screen to body ratio भी देखने को मिल रहा है next बाग करें यहां पे fifth point की तो वो है इसका water drop notch display इस phone में आपको water drop notch display देखने को मिल रहा है वो भी LG की तरफ से जो की काफी कमाल की बात है और एक और कमाल का option आपको इसमें देखने को मिल रहा है जो की notch को कस्टमाइज करने का है यानि कि आप अपने हिसाब से U notch या फिर V notch को चूज कर सकते हैं सेटिंग में जा कर या फिर अगर notch को हाइड करना है तो वो option भी आपको देखने को मिल जाएगा अगर हम बात करें तो इसमें आपको Android 9 Pie out of the box देखने को मिलता है और इस फोन के साथ आपको stock Android का experience देखने को मिलने वाला है सेवन्थ पॉइंट की बात करें तो वो है फोन की बैटरी इस फोन में काफी अच्छे बैटरी यूज की गई है जो की 4000 mAh तक की बैटरी आपको इस फोन में देखने को मिल रही है नेक्स्थ एट पॉइंट के अगर बात करें तो वो है इस फोन की audio quality अगर आप music lovers है तो फिर आपको इस फोन का audio output का अफी कमाल का लगने वाला है आउटपुट वैसे ही बहुत अच्छा है और इसमें audio boost फीचर का भी यूज किया गया है नेक्स्थ नाइन्थ पॉइंट के यहां पे बात करें तो वो है इसके sensor इस फोन में आपको सभी तरीके के sensor देखने को मिलने वाले हैं बैक साइट पे fingerprint scanner है और फ्रेंट में आपको फेस अनलोग का फीचर भी देखने को मिलने वाला है नेक्स 10 पॉइंट के अगर हम बात करें तो वो है इसकी notification LED light इस फोन में आपको notification LED light का feature भी यहां पे देखने को मिलने वाला है नेक्स 11 पॉइंट के अगर हम बात करें तो वो है इसका Cam2API option यानि कि इस phone में आपको Cam2API का option भी यहां पे देखने को मिलने वाला है और सबसे कमाल की बात यानि कि 12 पॉइंट के अगर हम बात करें तो वो है इसका price point फोन आ रहा है यहां पे 9,999 रुपए में 3GB, 35GB RAM का phone आपको इस price point पे LG की तरफ से LG W30 देखने को मिलने वाला है तो यह तो सारी काफी कमाल की अच्छी बाता है जो कि already आपको शायद कहीं ने कहीं से पता चल ही गई होंगी लेकिन अब हम बात करने वाले है reasons not to buy LG W30 smartphone के बारे में first point पे जिससे मैं बहुत यहां पे disappoint हुई हूँ वो है phone का processor Mediatek Helio P22 chipset के साथ आपको LG W30 देखने को मिल रहा है जो कि मेरे ख्याल से below to average यहां पे हो गया है हलांकि processor काफी अच्छा है 12 nanometer का है 2 GHz का octa-core processor है लेकिन फिर भी इस phone से आप एकदम high performance की उम्मीद बिलकुल भी नहीं कर सकते हैं अगर आपका normal usage है daily use के लिए आपको सिर्फ चाहिए एक normal usage वाला phone जो कि आप normal usage expect कर सकते हैं Helio P22 chipset से तो फिर आपको इस chipset से यहां पे कोई परिशानी नहीं होगी लेकिन बहुत other brands भी हैं जो सिर्फ 10,000 के price point पे भी हमें Snapdragon की 660 जैसे chipsets यहां पे offer कर रही हैं हम consumers हैं compare बिलकुल करेंगे यहां पे और phone का performance एक बहुत ही बड़ा issue है तो एक तरफ Helio की P22 chipset और एक तरफ Snapdragon की 660 chipset of course comparison तो बहुत ही बड़ा है next point की अगर हम बात करें तो वो है phone का display इस phone में आपको HD plus resolution का display ही देखने को मिलता है 720p तक जबकि अब तो यहां पे ऐसी काफी brands आगी है जो display पे इतना काम कर रही है FHD plus तक का display आपको इस phone में देखने को मिल रहा है यानि कि इस phone से आप वहुत ही कमाल के display की उमीद नहीं कर सकते है एक average साथ decent display आपको इस phone में देखने को मिल जाएगा HD plus resolution वाला next third point आता है यहां पे जो की सब लोगों के लिए आजकल important हो गया है और वो है gaming feature अगर आप PUBG लवर हैं आपको यहां पे एक phone चाहिए decent साथ जिसमें आप PUBG यहां पे अच्छे से खेल सकें तो फिर LG W30 आपके लिए नहीं है क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बोला कि Helio का P22 चिपसेट एक average usage के लिए है casual से games आप उसमें खेल सकते हैं बैलंस मोड पे PUBG भी आप उसको खेल सकते हैं लेकिन HD graphics पे या फिर high graphics पे आप PUBG को बिल्कुल भी यहां पे enjoy नहीं कर सकते हैं frame drop, lagging वग़रा आपको इस phone में देखने को मिलेगा बिल्कुल इसके chipset की वज़़ए से next four point के हम यहां पे बात करते हैं फिफ्ट पॉइंट की तो वह है micro USB port इस phone में आपको micro USB port देखने को मिल रहा है अब कई लोग बोल सकते हैं कि micro USB port तो यहां पे कोई ऐसी बड़ा issue नहीं है हां बड़ा issue तो नहीं है लेकिन technology की बात करें तो USB type C आपको काफी companies यहां पे provide कर रही है तो अगर micro USB आपके लिए कोई बड़ा issue नहीं है तो फिर यह आपके लिए disadvantage साबित नहीं होगा next point की बात करें तो वो है phone की build quality और design से related वैसे तो phone काफी good looking यहां पे दिख रहा है gradient finish के साथ आ रहा है लेकिन इसकी build quality आपको polycarbonate की ही देखने को मिलेगी यानि कि एक average से build quality आप इस phone से expect कर सकते है next यहां पे आ रहा है phone की charging से related phone में आपको यहां पे कोई fast charging देखने को नहीं मिलती है हलाकि यह कोई disadvantage नहीं है next point की तरफ चलें तो इस phone में आपको hybrid SIM slot देखने को मिल रहा है actually मेरे according यहां पे dedicated SD card slot तो देना ही चाहिए था पर यह भी यहां पे कोई disadvantage की form में हम count नहीं कर सकते हैं तो यह एक overall package है LG W30 smartphone का 9999 रुपे के price point पे अब आप लोग मुझे पते ही कि इनमें से ऐसा कौन सा point है जो आपको seriously disadvantage लगा है LG W30 के लिए और कौन सा ऐसा point है जो आप बिल्कुल neglect कर सकते हैं और choose कर सकते हैं यहां पे LG W30 smartphone को प्लीज आपकी जो भी राय है मेरे साथ comment जरूर करिए वीडियो पसंदा है तो वीडियो को like करिए, share करिए अभी तक subscribe नहीं किया तो जली से subscribe कर लिजे चैनल को साथ ही साथ हम रात को आट बजे लाइव आते हैं तो मुझे रात में लाइव में join करना बिल्कुल भी मत भूलना तो चली चली से like, share and subscribe हम मिलेंगे इस तरी किसी next वीडियो में Till then, see you, bye bye and thanks for watching